हाय ऑल, मैं हूँ Reetika और आज हम लोग बनाने वाले हैं दो तरीके से लड्डू, नारियल और बेसन का। तो त्योहारों का सीज़न चल ही रहा है और कुछ त्यौहार तो आ ही रहे हैं, तो इन त्योहारों में आप ये दोनों रेसिपी ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, बहुत जल्दी बनके तैयार हो जाएगा। तो चलिए फटाफट से सबसे पहले स्टार्ट करते हैं बेसन का लड्डू बनाने का प्रोसेस। तो सबसे पहले लड्डू बनाने के लिए हम क्या करेंगे, चीनी का पाउडर बना लेंगे। उसमें थोड़ा सा इलायची दाना भी लेंगे और इसका एक पाउडर बना के साइड में रख लेंगे। इसका लास्ट में काम लगेगा, लेकिन हम इसको बना के एक काम करते हैं, पहले रख लेते हैं, ठीक है। तो ये देखिए पाउडर हमारा थोड़ा दरदरा सा ही बनाएंगे, बहुत ज़्यादा महीन नहीं करेंगे। उसके बाद एक पैन रखेंगे गैस पे और उसमें डालेंगे घी। तो जब भी आप बेसन का कोई चीज़ बना रहे हैं तो उसमें घी का क्वान्टिटी अच्छा खासा ही डालना पड़ता है, ठीक है। तो घी जब गर्म हो जाए तो उसमें हम डाल देंगे बेसन, और बेसन को ये देखिए इस तरीके से हम आंच को धीमा करेंगे और लगातार इस तरीके से चलाते हुए इसको पकाएंगे। कोई दिक्कत की बात नहीं है, जितना भी आप घी डालेंगे ना, जब बेसन भुनते भुनते वो सारा घी छोड़ देता है। एक बहुत ही अच्छा सा बेसन और घी का बैटर बनके तैयार हो जाता है। तो इस तरीके से हम इसको लगातार चलाते हुए आंच को धीमा रखेंगे और इसको लगातार चलाते हुए हम भुनेंगे, क्योंकि बेसन पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है और थोड़ा भी अगर कच्चा रह जाएगा आपका बेसन, अगर आप आंच को तेज़ रखते हैं और बेसन जो है जल गया तो लड्डू अच्छा बन के तैयार नहीं हो गया, और अगर बेसन थोड़ा भी कच्चा रह गया तो भी आपका लड्डू नहीं अच्छा बनेगा। तो जब भी आप बेसन का लड्डू बनाइए तो ट्राई करिए कि आप थोड़ा मोटा वाला बेसन का इस्तेमाल करिए, बहुत जो पतला वाला होता है उसका इस्तेमाल नहीं करिए। अगर आपके पास पतला वाला बेसन है तो उसका भी सॉल्यूशन है हमारे पास, हम बाद में देखते हैं कि क्या कर सकते हैं। ये देखिए आप देख सकते हैं कि ये जो हमारा बेसन है हल्का हल्का अब घी छोड़ने लगा है, हल्का इसका कलर चेंज होगा, हम तब तक इसको भूनते रहेंगे। मतलब बेसन को जब आप भुनेंगे ना, एक बहुत ही अच्छी सी खुशबू आएगी इससे। तो बस आँच को धीमा करके यही जो टाइम लगता है लड्डू बनाने में लगेगा, और लड्डू बनाने में कोई भी टाइम नहीं लगेगा। अगर कोई आपके घर आया हुआ है ना तो आप इसको इंस्टेंट बना के ये बेसन का लड्डू खिला सकते हैं। तो बस इसको इस तरीके से हम भुनते रहेंगे अच्छे से, जब तक कि ये अच्छे से घी पूरा ना छोड़ दे और हमारा बेसन अच्छे से पक ना जाए। तो ये देखिए यहाँ पे हमने कुछ पानी के छींटे डाले हैं, बेसन हमारा अच्छे से पक चुका है अब, तब हम पा-, पानी के छींटे इसमें डाल रहे हैं। तो अगर आप बारीक वाला बेसन यूज़ कर रहे हैं ना तो क्या करिए, जब बेसन अच्छे से पक जाए तो इसमें थोड़े से पानी के छींटे डाल दीजिए। इससे क्या होगा कि हमारा जो बेसन है ना ये बिल्कुल दानेदार हो जाएगा। आप देखिएगा ऐसे करके बिल्कुल दानेदार हो जाता है। तो बस इन सबको हम अच्छे से मिला लेंगे और ध्यान रहे पानी डालने के बाद इसको, पानी आप ऐसे ही थोड़ा सा ही डालिएगा, ये नहीं कि बिल्कुल हलवा जैसा बनाते हैं वैसा पानी डाल दीजिएगा, उंगलियों से लेके थोड़ा ऐसे ही पानी डालिएगा, ध्यान रहे कोई गुठली ना रहे। और बहुत अच्छे से इसको हम मिक्स कर लेंगे। आंच को धीमा ही रखना है, मैं बार-बार ये पॉइंट बोल रही हूँ क्योंकि बेसन बहुत जल्दी जल जाता है।
इसलिए हमारा बेसन नहीं जले और परफेक्ट लड्डू बन के तैयार हो, इसलिए हमें आँच को धीमा ही रखना है और पूरा प्रोसेस कंप्लीट करना है। तो ये देखिए हमारा ये जो बेसन है ना, बहुत अच्छे से भुन चुका है। तो इस टाइम गैस को बंद करिए और इसको किसी दूसरे बर्तन में ले लीजिए। ये देखिए हमने किसी और बर्तन में इसको ले लिया है। अब इसको हम ठंडा होने देंगे। देखिए इस टाइम पे अगर आपको लगता है कि जो ये बेसन का हमने तैयार किया हुआ है भुन के, अगर ये बहुत ज़्यादा गीला हो गया है तो आप एक काम कर सकते हैं, थोड़ा सा इसमें बेसन और भून के डाल सकते हैं। बिल्कुल मतलब टेंशन की बात नहीं है कि इतना टाइम भी गया और लड्डू नहीं बन रहा है। इनकेस आपका ये थोड़ा गीला हो जाता है तो आप क्या करना है, आपको थोड़ा सा बेसन भून के इसमें डाल दीजिए, वो परफेक्ट हो जाएगा। अगर बहुत सूखा लग रहा है आपको तो थोड़ा सा घी इसमें डाल दीजिए। घी डालने से बैटर आपका परफेक्ट हो जाएगा ये बेसन का। तो ये देखिए इसको थोड़े देर के लिए हम ठंडा होने के लिए छोड़ेंगे। आप टच करके देख सकते हैं, ये एकदम जब रूम टेम्परेचर पे आ जाएगा तब हम इसमें चीनी ऐड करेंगे। ध्यान रहे जब गर्म रहेगा तो हम चीनी इसमें नहीं ऐड करेंगे, क्योंकि उसके तो चीनी मेल्ट हो जाएगा और ये हमारा लड्डू नहीं बन पाएगा। तो ये देखिए जब बिल्कुल वो रूम टेम्परेचर पे हो जाएगा तब हम इसमें ऐड कर देंगे चीनी, जो हमने स्टार्टिंग में पीस के रख लिया था। बस इन सबको हम अच्छे से मिलाएंगे। ये देखिए परफेक्ट बना है ना बिल्कुल लड्डू के लिए। आप इस तरीके से देख के चेक कर सकते हैं। अच्छा एक चीज़ और, इस टाइम पे अगर लगे कि आपका लड्डू नहीं बन रहा है, बहुत सूखा हो गया, तो आप इस टाइम पे थोड़ा सा घी और डाल दीजिए गर्म करके, बस लड्डू बनने भर का। आपको पानी का या किसी चीज़ का यूज़ नहीं करना है, बट बस लड्डू का शेप दे के हम इसको बना लेंगे। और ये देखिए हमारा बिल्कुल परफेक्ट लड्डू बन के तैयार है। तो चलिए फटाफट से अब देख लेते हैं नारियल का लड्डू बनाने का प्रोसेस। तो देखिए नारियल का लड्डू बनाने के लिए सबसे पहले हम गैस पे रख देंगे कढ़ाई, उसमें डाल देंगे घी। बहुत ज़्यादा घी का रिक्वायरमेंट नहीं होता है नारियल का लड्डू बनाने के लिए। हमने एक चम्मच घी इसमें डाल दिया है। उसके बाद सूखा नारियल, जो नारियल का बुरादा आता है ना, वही इसमें डाला हुआ है और इसको डाल के अच्छे से हम इसको भुनेंगे। आँच को बिल्कुल धीमा रखेंगे क्योंकि नारियल बहुत जल्दी जलने लगता है और जिस बर्तन में हम इसको भुन रहे हैं उसका तली मोटा होना चाहिए। पतले कढ़ाई में आपको आप नहीं भुनिए वरना नारियल जल जाएगा और लड्डू का स्वाद खराब हो जाएगा। तो इस तरीके से इसको भुनेंगे, बहुत ज़्यादा लाल हमें नहीं करना है, बस नॉर्मली इसको भुन लेना है। आप चाहिए तो आप कच्चे नारियल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर जो गोला वाला नारियल आता है ना, सूखा वाला, आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसको मिक्सर में पीस लीजिए अच्छे से, उसका छिलका ट्राई करिए, हटा लीजिए, वरना वो थोड़ा लड्डू जो है उसमें वाइट वाइट नहीं आएगा, ये एक दिक्कत आती है। बाकी आप जो कच्चा नारियल आता है या फिर जब जो आप नारियल पानी पीते हैं उसमें जो मलाई होता है, जो थोड़ी मोटी मलाई हो जाती है, उससे भी आप ये लड्डू बना सकते हैं। और यहाँ पे देखिए हमारा ये जो नारियल है भुन के बिल्कुल अच्छे से रेडी हो गया है। तो जैसा मैंने कहा था बहुत ज़्यादा इसको रेड नहीं करना है, नॉर्मली हमें इसको भुन लेना है। तो उस तरीके से हमारा ये जो नारियल है ये भुन चुका है। तो ये देखिए यहाँ पे मैं फुल क्रीम मिल्क का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो जैसे आपने एक कटोरी अगर लिया हुआ है नारियल का बुरादा तो दो कटोरी इसमें दूध डाल डाल दीजिए।
बस दूध डालने के बाद हम इसको अच्छे से पकाएंगे। ये लड्डू बहुत ही जल्दी बन के तैयार हो जाता है। तो आँच को अब मीडियम कर दीजिए और मिल्क और नारियल को हम अच्छे से एक साथ पका लेंगे, ताकि ये जो हमने इसमें दूध ऐड किया हुआ है ना, ये अच्छे से बिल्कुल नारियल में ही एब्जॉर्ब हो जाए और जो है सूख जाए। हमारा एक लड्डू बनाने के लिए बैटर बिल्कुल ये एक रेडी हो जाए। तो देखिए, अगर आपके पास फुल क्रीम वाला मिल्क नहीं है तो आप थोड़ा सा इसमें मिल्क पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ताकि ये जो है लड्डू बन के अच्छा तैयार हो। क्योंकि जब हम खीर बनाते हैं या हलवा बना रहे हैं या मिठाई बना रहे हैं तो उसमें फुल क्रीम का जो मिल्क हम लोग इस्तेमाल करते हैं तो वो ज़्यादा अच्छा होता है। तो ये देखिए, धीरे धीरे आप देख रहे हैं मिल्क हमारा सूख रहा है। ध्यान रहे कि बहुत ज़्यादा हमें ड्राई भी नहीं कर देना है, वरना लड्डू खाने में सूखा सूखा लगेगा और फिर अच्छा नहीं लगेगा। बस आप नारियल को बहुत कम देर तक भुनना है, उसको बहुत लाल नहीं करना है। भुनते वक्त वक्त आपको मोटे बर्तन का इस्तेमाल करना है। और ये देखिए, यहाँ पे इतना जितना मिल्क है, हल्का हल्का मिल्क दिख रहा है आपको तले में, बस ऐसा ही रहेगा, हमें इतना ही करना है। ऐसा नहीं कि बिल्कुल सूखा कर देना है नारियल को। इस टाइम पे क्या करेंगे, हम स्वाद के हिसाब से शक्कर डाल देंगे, जिस हिसाब से, जिस क्वांटिटी से आप नारियल का लड्डू बना रहे हैं। तो इस टाइम पे हम लोग इसमें शक्कर ऐड कर देंगे अपने स्वाद के हिसाब से और बस इन सबको अच्छे से मिला लेंगे। ध्यान रहे, हल्का हल्का बिल्कुल तले में आपको मिल्क दिखेगा ना, तभी आप उसी टाइम पे शक्कर डाल दीजिए, क्योंकि जितनी देर तक हम नारियल को भुनेंगे इसका स्वाद बनने के बाद फिर वो सूखा सूखा आने आने लगेगा नारियल का, ताकि लड्डू खाएं वो हल्का जूसी लगे, है ना। तो बस इसको इस टाइम पे हम भुनते रहेंगे और आप एक टाइम पे देखेंगे जब आप इसको चलाएंगे ना, ये खुद ही लड्डू जैसा बनने लग जाएगा। मतलब आपको समझ में आएगा कि अब ये लड्डू जब हम इसको शेप देंगे तो ये अच्छा एक शेप में आ जाएगा। तो बस इसको अच्छे से हमें सूखा करना है। आप कढ़ाई की तली से समझ पाएंगे कि इसमें से सब कुछ हट गया है, जो चीनी था, जो मिल्क है, अच्छे से सूख गया है। बस हमें उतना ही करना है और सब कुछ नारियल एब्जॉर्ब कर रहा है, कर लिया है। तो जब हम खाएंगे तो हमारा लड्डू बहुत जूसी और अच्छा लगेगा खाने में। देखिए अब एक जगह सारा नारियल इकट्ठा हो जा रहा है ना, मतलब जब हम लड्डू बनाएंगे तो हमारा लड्डू बन के तैयार होगा। तो बस हमें इसी तरीके से ही करना है। ध्यान दीजिए आप, कढ़ाई में जब मैं चला रही हूँ तो उसको इस तरीके से कर रही हूँ तो एक जगह पे सब आ जा रहा है, मतलब ऐसा नहीं कि ये अलग-अलग है। अगर हम इसको अब कोई भी शेप देना चाहें, बर्फ़ी बनाना चाहें या लड्डू बनाना चाहें तो बहुत ईजिली हमारा लड्डू बन जाएगा। तो बस इसी टाइम पे हम गैस को अब कर देंगे बंद और बनाएंगे हम लोग लड्डू। <clears throat> ये देखिए, आप देख सकते हैं एग्जाम्पल के तौर पे, ये देखिए इस तरीके से आप करके देखेंगे तो बिल्कुल ये बंध रहा है। तो चलिए हम गैस को बंद कर देते हैं, इसको दूसरे बर्तन में अब निकाल लेते हैं।
तो ये देखिए यहाँ पे मैंने इसको दूसरे बर्तन में निकाल देते हैं। हल्का सा इसको ठंडा होने देंगे, बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं होने देना कि पूरा ठंडा हो जाए, हल्का रहे कि आप हाथ में इसको ले सकते हैं। तो हल्का हल्का हाथ में पानी लगा के आप लड्डू बना लीजिए, मतलब गुनगुना गर्म रहे वो। ये देखिए इस तरीके से आप लड्डू का शेप दीजिए, आप लड्डू बना लीजिए, या फिर आप बर्फ़ी भी जमा सकते हैं। बर्फ़ी के लिए थोड़ा सा और टाइट कर दीजिएगा इसको। बस ये देखिए सूखा थोड़ा सा नारियल लीजिए, इसके ऊपर से इसको कोट कर दीजिए। इससे क्या होगा, दिखने में भी अच्छा लगेगा और खाने में भी अच्छा लगेगा। देखिए एक फील आ रहा है ना, ये नारियल का लड्डू है। तो बस था ना सिंपल एकदम नारियल का लड्डू बनाने में। तो ये देखिए इस तरीके से हम सारे लड्डू अपने बना लेंगे। बस कुछ बातों का ध्यान रखेंगे, बिल्कुल परफेक्ट लड्डू बन के आपका तैयार होगा। और ये देखिए यहाँ पे हमारा नारियल का लड्डू बहुत ही कम टाइम में बन के तैयार है। तो गाइस प्लीज़ ये रेसिपी आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करिए और अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ भी शेयर करिए कि कैसा लगा आपको ये रेसिपी। और वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और ये वीडियो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ खूब ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। Thank you so much.